नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन छांगड़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House Plan. दोस्तों आज हम बहुत ही बेहतरीन प्लान के विषय में चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा, एक good looking looking house front elevation के साथ मैंने बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया है और इसी मॉडल को डिफाइन करने वाले हैं। हमारे एक पेड यूजर थे जिन्होंने हमें कांटेक्ट किया था व्हाट्सएप पर, उनका नाम है मिस्टर राजकुमार। और दोस्तों वो रहने वाले हैं, विलेज उनका है जलालपुर पोस्ट जठारी, डिस्ट्रिक्ट अलीगढ़। अलीगढ़ के राजकुमार जी रहने वाले हैं। उन्होंने उन्होंने हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल किया। उन्होंने हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कांटेक्ट किया जो कि हमारा व्हाट्सएप नंबर था। वो हमसे पहले भी एक प्लान ले चुके थे भविष्य में और सॉरी पास्ट में, और दो से तीन महीने शायद पहले उन्होंने मुझसे एक प्लान और बनवाया था। तो उनके फ्रेंड हो या खुद का ही मकान होगा उनका, और फिर से उन्होंने हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल किया और इस मॉडल को उनके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने बनाकर आज से दिया है। तो उसी का वीडियो हम आपके सामने प्रस्तुत करने वाले हैं कि इनकी रिक्वायरमेंट की था क्या था और इस मॉडल का डिजाइन कैसा होने वाला है। तो आप भी हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप हमें वहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे सारे मॉडल्स को हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं जो कि small house plan dot com है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो आज का जो मॉडल है, आज का जो टॉपिक है, उसे हम डिस्क्राइब कर लेते हैं और आपके सामने बेहतरीन से हाउस को एलिबरेट कर देते हैं। तो दोस्तों जिस मॉडल में बात कर रहा था ये पूरा मॉडल होने वाला है और ये देख सकते हैं, इस पर मैंने उनका नाम भी लिखा है मिस्टर राजकुमार, और ये उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग पूरा हाउस बना हुआ है। बहुत ही खूबसूरत हाउस होने वाला है। और यहाँ पर मैंने बीच में स्पेस छोड़ा है क्योंकि उन्हें जाल लगवाना था, देख सकते हैं छत पे। तो ये पूरा मॉडल उन्हीं के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिजाइन किया गया है। और उनके उन्हें कारपार्किंग भी चाहिए थी तो कारपार्किंग भी मैंने बनाई है और एक बेहतरीन सा फ्रंट एलिवेशन भी चाहिए था, तो उनकी रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए मैंने बनाया है, जो कि अलीगढ़ के रहने वाले हैं। तो अगर आप भी हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस मॉडल की बात करते हैं फ्रंट एलिवेशन की। तो आप सामने से अगर देखेंगे तो आपको ऐसा मकान दिखने वाला है। यहाँ पर एक 10 फीट का बड़ा सा डोर लगा है क्योंकि यहाँ पर कारपार्किंग के लिए मैंने स्पेस दिया है। अभी आपको दिखाऊंगा सारी डिटेल। सबसे पहले आप चारों तरफ से देखिएगा, ये पूरी तरीके से क्लोज्ड घर है, इन केवल फ्रंट में ही ओपन है। अगर ये चाहते हैं पीछे में दरवाजा वगैरह लगाना तो आसानी से लगा सकते हैं अगर इनकी जगह होगी तो। अब बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये दोस्तों ग्राउंड फ्लोर एक बेहतरीन से मॉडल के साथ आपके सामने मैं डिस्कस कर रहा हूँ। ये देख सकते हैं पूरा फ्रंट अगर बात करें, ये एक मेन डोर है जहां से पूरे घर में एंट्री होगी और साइड में दो विंडो दिए हैं। इसके बाद left hand side, right hand side पर एक बेडरूम है, उस पर भी एक विंडो है। अभी मैं सारा डिटेल दिखाने वाला हूँ। इधर एक बड़ा सा दस फीट का गेट है जिसे कारपार्किंग करेंगे। तो इस मॉडल का जब मैं टॉप व्यू आपको दिखाऊंगा तब सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो देखिएगा फ्रंट ये होने वाला है। इधर से अगर आप सामने से देखेंगे तो आपका ऊपर से मकान ऐसा दिखेगा। और मैं सभी चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करता हूं। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड की बात करते हैं। तो ये मेन गेट है, यहाँ से आप कारपार्किंग करेंगे।
और कारपार्किंग के लिए एक बड़ा सा स्पेस मैंने देने की कोशिश की है, जहां पर प्रॉपर तरीके से आप कारपार्किंग हो जाएगी। और इसी स्पेस पर एक स्टेयर्स है जो कि पहले इधर से चढ़ेंगे और इसके बाद टर्न होकर बाहर की तरफ आप आना स्टार्ट कर देंगे, तो इसी पे आपकी बेहतरीन तरीके से कारपार्किंग इस एरिया में हो जाएगी, जो पूर्णतः आपका सेपरेट है, अलग है। कार पार्क कर दीजिएगा, घर आप उसमें उसे कोई मतलब नहीं होगा, बड़ा सा गेट लगा दीजिएगा। इसके बाद अगर आप कारपार्किंग से ही अपने घर में एंट्री करना चाहते हैं इस वाले मेन डोर से, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक डोर दे दिया है। इस डोर को ओपन करके आप आसानी से घर में एंट्री कर जाएंगे। लेकिन मेन डोर ये होने वाला है, अगर आप कारपार्किंग पहले से है, घर में एंट्री करना चाहते हैं तो इस वाले पोर्शन को आप लीव कर सकते हैं, इसको एक्सेस ना करें, इस पर मत जाइए। डायरेक्ट आप इस वाले डोर को ओपन करिएगा और आप अपने मकान में एंट्री कर जाएंगे। तो सबसे पहले आपको एक बड़ा सा स्पेस मिलेगा, राइट हैंड पर एक बेडरूम जो कि देख सकते हैं इधर से मैंने डोर दिया है और इधर फ्रंट से विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। आगे आप पहुंचते हैं तो आप देख सकते हैं ये पूरा और आपके सामने डिटेल। अब जो कारपार्किंग वाला एरिया था इसके जस्ट पीछे एक बेडरूम मैंने दिया है जिसका डोर इधर से दे दिया है। इसके बाद इधर की बात करें तो ये दोस्तों आपका किचन एरिया है, ये आपका पूजा घर है, उनकी रिक्वायरमेंट थी। इसके बाद ये एक बेडरूम उनका बना हुआ है और इधर से ये सारे सभी को आप यहाँ आंगन से एक्सेस कर पाएंगे, सभी पर डोर दिए और जहाँ जहाँ पॉसिबिलिटी हो सकती थी वहाँ हमने विंडो दिया है। यहाँ पर देखिए छोटा विंडो ही दिया है, बट विंडो दिया है किचन में। इसके बाद इधर आपकी ये आपका बाथरूम है, ये लेट के लिए मैंने टॉयलेट के लिए स्पेस अलग बनाया क्योंकि उन्हें सेपरेट सबको चाहिए था, तो आप इसे कंबाइंड भी कर सकते हैं, आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। इसके बाद इस कॉर्नर पर भी आपको बेडरूम देखने को मिलता है जो कि इधर से डोर है और इधर से विंडो। तो इसमें दोस्तों तीन बेडरूम उन्हें चाहिए, तो, तो एक इस कॉर्नर पर बेडरूम है, इस एक इस कॉर्नर पर बेडरूम है सबसे पीछे की तरफ, और इसके बाद उसी के बीच में आपका किचन और पूजा घर है। आप थोड़ा सा आगे आएंगे तो आपको बाथरूम और टॉयलेट मिलता है। इसके बाद ये आपको एक बड़ा सा बेडरूम देखने को मिलता है और इधर आपकी कारपार्किंग मिलती है। कारपार्किंग में दोस्तों आप आंगन से भी एंट्री कर सकते हैं और इस बेडरूम में एक विंडो भी यहाँ पर दिया है कारपार्किंग के साइड से। और इधर अगर आप विंडो देना चाहते हैं तो दे दें, हालांकि मैंने दे दिया, अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो, नहीं तो आप इसे पूरे वॉल भी बना सकते हैं। तो ये एक बेहतरीन सा मॉडल बनकर रेडी होता है उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, उनके डायमेंशन के अकॉर्डिंग। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर हो जाता है। बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये देखिएगा आप जैसे फर्स्ट फ्लोर पर दोस्तों आप आते हैं तो ये पूरा सिमिलर मकान बनाया है, मैंने कोई भी चेंजमेंट नहीं किया है, सिर्फ आगे वाला जो एरिया था उसको मैंने चेंज कर दिया है। ये जो मेन डो, डोर वाली आपकी विंडो थी, आपकी जो वॉल थी, उसको मैंने थोड़ा सा पीछे लगभग चार फीट पीछे से बनाया है। और ये ग्रिल आप देखिएगा, ये बेहतरीन से ग्रिल और दोनों तरफ आपको पैनल का डिजाइन दिया है। और ये सारा वही तीनों बेडरूम आपको देखने को मिलेंगे, लेट बाथ किचन सारा आप देख सकते हैं। जैसा ग्राउंड फ्लोर पर था वैसा ही फर्स्ट पर है, सिर्फ ग्रिल आपका मैंने लगभग, आप ग्रिल का अगर ध्यान से देखेंगे तो इधर आपके स्पेस दो फीट है और इधर तीन फीट है। एक फीट मैंने बीच में आगे की तरफ ग्रिल को डिजाइन किया है और ये आपका पूरा दो फीट में बना हुआ है। और ये आपका एक बालकनी टाइप का एरिया पूरा लीव हो जाता है। बस इस मेन गेट को हटा करके यहाँ पर मैंने विंडो लगा दिया है जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। और अगर आप बालकनी में आना चाहेंगे तो आप मेन डोर से ही होकर आपको इस बालकनी में आना पड़ेगा। और फ्रंट में दोनों पैनल और अपने चैनल का लोगो भी मैंने यहाँ पर लगा दिया है। तो ये फर्स्ट फ्लोर की बात करें और किसी प्रकार का चेंजमेंट नहीं किया है। बीच में आप जाल रखवाइएगा क्योंकि आपके आसपास स्पेस नहीं है, इसी वजह से मैंने यहाँ पर जगह भी छोड़ रखी है। बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल चारों तरफ देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको बेहतरीन सा एलिवेशन और ये बाउंड्री वॉल और ये आपको स्टेयर्स को ढकने के लिए, जो स्टेयर्स नीचे थी उसको ढकने के लिए दोस्तों गुमटी बना दी और ये आप उस पर एक छत बना दी। तो ये ओवरऑल दो मंजिला मकान आपके सामने बनकर रेडी हो जाता है हमारे जो एक सब्सक्राइबर थे उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो ये मॉडल अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। तो दोस्तों ये मॉडल आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। अगर आप भी हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमें इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। दोस्तों मैंने एक एप्लीकेशन भी लॉन्च जल्द कर रहा हूँ जिसकी हेल्प से आप अपने घर में कितना मटेरियल लगने वाला है, कितना कॉस्ट लगने वाला है, कितना प्लास्टर में आपका सामान लगे, सारा वहाँ पर कैलकुलेशन होगा। जल्द ही उसका हम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप उसे डाउनलोड करके तसल्लीपूर्वक सारा डिटेल फाइंड आउट कर पाएंगे। वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.